एच्पी के सभी गजाम के लिए हमार पास crash course अवेलवल है, फुल से बस कबर होगा, return notes, pdf, mcq, mock paper, all test series, 10-15 साल पुरानी आपको दी जाती है, daily online test होते है, topic wise, हफ्ते बर में जो पड़ा होता है, उसके बाद आपका weekly test होता है, self test होते है, monthly test होते है, एच्पी जी के इंडियन पॉलिटी, जिग्राफी, क्रेंट अफेस, जी के इंगलिस, मैट के वीडियो लेक्चर, सब कुछ कबर होता है, ज्यादा जानेकारी के लिए हमसे contact करें, पूछे हमसे crash course में और क्या करहेगा, और कैसे join करना है, आज के लेक्चर में modern history के वह question डिसक्स करेंगे, जो काफी ज्यादा हाइलाइटेड बन रहे है, सब एक्जाम में चेक करें खुद को कितने आपको आते हैं, mock test के लूप में लगाईए, फोकस करना भी लेक्चर को पर नमशकार दोस्तों, लोड हलोजी लेकिन क्यों होगा क्यों कहा जाता है, क्योंकि पुराने भारत से अधुनिक भारत के निर्मान की जो नीम थी, गुवर्नल जनरल लोड हलोजी नहीं रखी थी, उनका कारेकाल भी आपको क्लेर होना चाहिए, 1848 से लेकर 1856 तक इनका कारेकाल था, यह आपको क्लेर होना चाहिए, लोड हलोजी ने अपने शाशनकाल के दुरान भारत में दो मुख्य सफलताएं हासल की थी, पहला तो यह कि उन्होंने भारत के विविन राजों का पॉलिटिकल इंटेगरेशन किया था, यानि कि राजनितिक एकिकरन किया था, तो दूसरा उन्होंने रेलवी की शुरुवात, टेलीग्राफ और पोस्ट सेवा जैसी सुविदाओं के साथ साथ, देश में कई आर्थिक समाजिक परिवर्तिन भी किये थे, तो इसलिए इसका बिल्कुल सही अंसर होगा, लौड अलोजी, आगे बात करेंगे, आगे देखते हैं, नेक्ट कॉश्चन है दोस्तो, वू उस्ट मुस्लिम प्रेजडेंट इन, वू उस्ट मुस्लिम प्रेजेंट ऑफ दा, इंडियन नैशनल कॉंग्रेस, कॉश्चन आपके सामने है, मुलाना अबुलकलाम एमे जिना बदरुदिन तैव जी रहिमतुल्ला एम सायानी तो दोस्तों भारती रास्टी कॉंग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे अगर मैं यहाँ पर बात करूँ इसके क्वेशन के अंसर की तो इसका बल्कुल सही अंसर होगा बदरुदिन तैव जी तो अगर मैं बदरुदिन तैव जी की बात करूँ तो इनके बारे में थोड़ा सापको क्लैरिफाई होना बहुत जरूरी है क्योंकि यहां से क्वेशन बनते हैं बदरुदिन तैव जी का जनम आठ अक्टूबर 1844 को मुंबई में हुआ था डेट सापको याद रखनी पड़ेंगी आठ अक्टूबर ठीक है आठ अक्टूबर 1844 को मुंबई में हुआ था वे अपने समय के प्रसीद बकील और जज और कॉंग्रेस के नेता भी थे ठीक है तो इसका बहुत सही अंसर होगा बदरुदिन तैवजी आगे बात करेंगे आगे देखते हैं किस टैप के यहाँ पर कॉश्चन इंक्लूड की गए है हमारी टीम के दौरा नेक्स्ट कॉश्चन है इन वीच ओव दा फॉलॉइंग इयर्ज वाजदा कैपिटल और ब्रिटिश गवर्नल्स शिफ्टेट फ्रॉम कालकाटा टू डेली अगर हम यहाँ पर बात करें निमली खित में से किस भरश में ब्रिटिश शाषन की राजधानी को कलकाटा से दिल क्वेर्श कोश्चन के ओपर चलेंगे वीच वाज टा फॉल टू एकसेप्ट वेलेसली सुषीडरी अलाइंस अगर हम यह पे बात करें वेलेसली साहेग संधी को सविकार करने वाला पहले राज्ये कौन था तो दोस्तों लोड वेलेसली सवसीडरी अलाइंस सिस्टम क्या साइक संदी की शर्ते क्या थी यहां से काफी बार questions बना है और यह questions काफी बार exam में पूछा गया है गुमाफरा के questions यहां से बनता है तो आपको थोड़ा से यहां पर clear होना चाहिए वैलेसली सबसीडरी अलाइंस के बारे में क्या था यह वैलेसली ने भारती राज्यों को अंग्रेजी राजनितिक में लाने के लिए साइक संदी सबसीडरी अलाइंस का प्रयोग किया हुआ क्या दोस्तों इसके तहट अंग्रेजी सत्ता की जो पावर थी वो और ज़्यादा स्थाफित हो गई और और ज्यादा मजबूत हो गई तो यह प्रणाली क्या थी यह एक ऐसी प्रणाली थी जिससे अंग्रेजी समराज्य को भारत का एक बहुत बड़ा एरिया हाथ लगा था लेकिन अभी जो आपके माइंड में यह questions put up हो रहा होगा कि क्या थी आखिर यह साह एक संदी प्रथा के अनुसार किसी सहयोगी भारती राज्य के शाषो को बिटिश शेना अपने राज्य में रखना पड़ता था यह काफी most important है इस प्रथा के अनुसार भारती शाषो को यह भी मानना पड़ता था कि वह अपने दरवार में एक बिटिश रेजिडेंट रख सबसेडरी अलाइंस के कुछ नियम और शर्ते भी थी जैसे कि भारती राज्यों के बिडेशी संबंध कमपनियों के अधीन होगे वह के मतलब युद नहीं कर सकेंगे तथा अन्य राज्यों से बाचित भी कमपनी के द्वारा ही होगी यह काफी most important है यह सभी के सभी और most important यह भी है कि राज्यों को अपनी राज्धानी में एक British resident रखना होता था राज्यों की अनुमती के बिना किसी यूरोपियों को अपनी सेवा में नहीं रख सकते थे यह सभी के सभी important points हैं दोस्तों कमपनी राज्यों के अंदर के मामलों में interfere नहीं करेगी यह सभी के सभी इस पीडियो और और चाहिए होगा notes में तो आपको मैं provide कर दूगा WhatsApp group join कर लीजिये तो दोस्तों इस हाएक संदी पर हस्ताक्षर करने वाला पहला भारती राज्य है कौन था मदरास हैदराबाद बंगाल या मैसूर इसका सही अंसर होगा हैदराबाद यह सभी के सभी most important points है जो इन में से कौन सा गलत है चौरी-चौरा 1922 क्यूट इंडिया 1942 डंडी मार्च 1931 पार्टिशन ऑफ बंगाल 1905 अगर दोस्तों हम यह बात करें चौरी-चौरा कांट यह कब होता है exact date की है अगर हम यह बात करें 5 फरवरी 1922 क्यूट इंडिया की बात करें 1942 लेकिन exact date की बा चाहिए डंडी मार्च की बात करें तो 12 मार्च 1930 को हुई थी ठीक है तो यह भी आपको चाहिए लेकिन यह पर यह गलत है तो इसका मतलब यह incorrect है ठीक है बंगाल भीवाजन की बात करें 1905 20 जुलाई ठीक है यह आपको चाहिए 20 जुलाई 1905 यह सभी के सभी important points से आगे बात क Congress at the time of independence was तो दोस्तों यहाँ पर question में यह पूचा गया है कि सुतनतता किसमें भारती रास्टी कॉंग्रेस के अध्यक्ष कोन थे जुहारलाल नहरू, राजंदर परसाद, सी राजगोपालाचारी, जेवी कृपलानी अगर हम यहाँ पर बात करें जीवंत राम, भगवान द बात करें तो भारत के सुतनतता सगराम के राजनेतत है, उन्हें समान के से और किस नाम से जाना जाता था, यह काफी मौस्त इंपॉर्टन पॉइंट्स हैं, तो दोस्तों उन्हें अचारे कृपलानी के नाम से भी जाना जाता था, वेसन 1947 में भारती रास्ट्री कॉंग्रे आएंगे, तो अच्छे से कर लीजी, क्योंकि यह टॉपिक्स क्लियर होने बहुत जरूरी है, आगे बात करेंगे, वीच आफ दा फॉलॉइंग वाज़ आफ दा फर्स्ट वार ओफ इंडियन इंडिपेंडेंस इन 1857, की दोस्तों, निमलिकित में से कौन 1857 में 32 वतनता था के पहले युद का कारण था, ठीक है, तो जैसे कि आपको क्लियर होगा कि 1857 का जो विद्रो था, वो 10 मई 1857 को मेरट में शुरू हुआ था, और इसका कारण क्या था, गाए और सुवर की चर्वी लगे कार्तोसों का प्रयोग करना, लेकि प्रशन में ये पुछा गया है, फ दॉक्ट्रिन ओफ लेपसी, जो ब्रिटिश भारत के गवर्नल जनरल लॉड हलोजी के दिमाग की उपस दी, काफी मौस्ट इंपोर्टन पॉइंट्स हैं ये सभी के सभी, और दोस्तों, इससे किसी क्या थी ये लॉड अगर हम यह आपे बात करें, डॉक्ट्रिन ओफ होगी, वो ब्रिटिस समराज जेम का हिसाब बन जाएगी, यानि कि अंग्रेजी शाशन में चली जाएगी, आगे बात करेंगे, विद विच ओव दा फॉलॉइंग इस दा डैथ ओफ लाला लाजपत्राई, ऐस्यूशेटेड लाला लाजपत्राई की मृत्यू निमली खित में से किसके साथ जूड़ी हूई है, तो दोस्तो बहरत का संभीदान बनाने के लिए साइमन कमिशन की न्युक्ति की गई थी, कब की गई थी? 8 नमबर 1927 को इसकी न्युक्ति की गई थी और 3 फरवरी 1928 को ये भारत में प्रवेश किया था, कब किया था? 3 फरवरी 1928 को ये भारत में प्रवेशक किया था इस कमीशन में सभी अंग्रेज सदस्य होने के कारण भारत में बिरोध हुआ साइमन कमीशन बापिस जाओ के नारे लगे सबसे ज़्यादा बिरोध किस ने किया था लाला लाजपत्राई ने किया जिसके कारण उन्हें लाठियों के प्रहार का सामना करना पड़ा और लाठियों के प्रहार से भी लाला लाजपत्राई की मृत्यू हुई थी ये भी आपको clear होना चाहिए कब मृत्यू हुई 17 नवंबर 1928 को इनकी मृत्यू हुई थी और उस पुलिस अध्यक्ष का नाम बताईए जिनकी मौत के पीछे इनका हाथ था या इनका नाम जोड़ा हुआ है तो यह भी आपको क्लेर होना चाहिए सन सांडर्स स्कॉट ठीक है यह भी कॉश्टन आपके एक्जाम में बना है आगे बात करेंगे आगे देखते हैं आट वीच ओफ दा फॉलोइंग शेशन ओफ आइनसी वाज़ दा नैशनल सौंग फर्स्ट संग यानि कि आपे बात करें निमली खित में से किसमें आइनसी यानि की इंडियन नैशनल कॉंग्रेस के शेशन में नैशनल सौंग पहली वार गया गया था तो दोस्तों यहां से अग्जाम में पूछा भी गया है तो दोस्तों बंकिम चंदर चटर जी द्वारा संस्कृत में रचित जो गीत है उनका बंदे मातरम उनके जो प्रिसिद उपनियास है कहां से लिए गया है अनंद मठ ठीक है आपको क्लेर होना चाहिए अनंद मठ 1882 में शामिल किया गया थ इसे रास्टर गान के बरावर दर्जा प्रापत है बाद में ये गीत रविंद ना टेग और द्वारा गया गया था और 1896 में कलकता में आयोजित भारती रास्टरी कॉंग्रेस के बारवे बार्शिक शेशन में इकठे होने से पहले पहली बार गया गया था इसे 1937 में एक प्रस्ताब के माधम से रास्टरी गेत के रूप में गोशित किया गया था तो इसका बिलकुल सही अंसर होगा कलकता 1896 ठीक है तो काफी important points है ये सभी के सभी कलकता 1896 दोस्तों जो पहली वार विजिट कर रहे है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ली प्रेस कर दोस्तों जोस्तों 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 जोस्तों